हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you all are fine. So student start करते हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 11, पेड़ बोला। मैं एक पेड़ था, मुझे वृक्ष, तरु और पादप भी कहते थे। धरती की गोद में मेरा जन्म हुआ। मुझे आज भी याद है जब किसी सज्जन ने अपने बगीचे में मेरे बीज को धरती के अंदर गाड़ दिया था। मैं तो बिल्कुल घबरा उठा था, लेकिन प्रकृति की महानता है कि उसने मुझे प्रकाश और हवा प्रदान की। तो ये एक स्टोरी है पेड़ की, जो पेड़ सुना रहा है अपने बारे में, उसकी जो जीवन जीवनी है, उसके साथ जो हुआ लाइफ में वो वो बता रहा है। तो हुआ क्या कि जो पेड़ था वो बता रहा है कि उसे वृक्ष, तरु और पादप, ये उसके पर्यायवाची है, ये भी कहते हैं। धरती की गोद में उसका जन्म हुआ, एक सज्जन इंसान ने उसके बीज को धरती में बोआ। वो घबराया जब उसे धरती में डाला गया, लेकिन भला हो सूरज का, भला हो पानी का, धरती का, जिसने उसे ग्रोथ करने में, वृद्धि करने में सहायता की। वह व्यक्ति भी मुझे रोज़ देखने आता था और पानी देता था। हवा, पानी और प्रकाश पाकर मेरे अंदर अंकुर फूट गए। मेरा अंकुर देखकर उस व्यक्ति के मुख पर प्रसन्नता की लहर दौड़ पड़ी। तो वो जो व्यक्ति जिसने सीड, जो बीज था वो बोया था, वो डेली आता था, पानी देता था, प्रकाश, पानी और हवा की वजह से जो है वो अंकुरित हुआ बीज और उसमें से छोटा सा पौधा निकल आया और उस पौधे को देखकर वो सज्जन भी बड़ा खुश हुआ। मैं धीरे धीरे बड़ा होने लगा, मुझमें पत्ते निकलने लगे। यह सब देखकर यह सब देखकर वह व्यक्ति बड़ा खुश होता था। यह उस व्यक्ति के बच्चे बड़े ही नटखट व शरारती थे। उसकी बोली और चंचलता मुझे अच्छी लगती थी, लेकिन कभी-कभी वे मेरे पत्ते तोड़ लेते थे तो मुझे बड़ा दर्द होता था, लेकिन मैं कुछ कह नहीं पाता। तो वो धीरे-धीरे बड़ा होने लगा, उसमें पत्ते आने लगे, फ्रूट्स वगैरह धीरे-धीरे आने लगे। तो वो कहता था कि वो जो व्यक्ति है वो तो बड़ा अच्छा था, उसके दो शरारती बच्चे भी थे, वो भी बड़े प्यारे थे, चहकते थे, बोलते थे, खेलते थे, अच्छे लगते थे, लेकिन कभी-कभी उसके पत्ते तोड़ते थे तो उसे बड़ा दर्द होता था, क्योंकि वो बोल नहीं पाता है तो इसलिए वो कुछ कह नहीं पाता था, लेकिन उसे बहुत दर्द होता था। अब मुझ में फूल और फल निकलने लगे। मेरे फल को सब बड़े ही चाव से खाते हैं। फल और हवा के अतिरिक्त मैं उन्हें एक ऐसी चीज़ भी प्रदान करता हूँ जो वो देख नहीं पाते, वह चीज़ है ऑक्सीजन। तो फूल और फल निकलने लगे। फल जो है सभी खाते हैं, फूलों को सजाते हैं, मंदिरों में सजाते हैं, और इनके अलावा वो एक और चीज़ देते हैं, क्या? ऑक्सीजन।
ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन जो एयर हम लेते हैं, सांस जो हम लेते हैं, वो कौन सी गैस होती है? ऑक्सीजन होती है। ऑक्सीजन के बिना मनुष्य पल भर भी जीवित नहीं रह सकता। मनुष्य सांस द्वारा ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, और जो छोड़ी हुई कार्बन डाइऑक्साइड है वो पेड़ जो है क्या करते हैं, ले लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड एक विषैली गैस है जो वातावरण को अशुद्ध बनाती है। मैं उस कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर ग्रहण कर लेता था और वातावरण को शुद्ध बनाए रखने में मदद करता था। एक दिन की बात है, एक आदमी कुल्हाड़ी लेकर आया। तो अब क्या हुआ, पेड़ बड़ा हो गया, फल वगैरह सब आने लगे। अब एक दिन एक आदमी आया कुल्हाड़ी लेकर और मेरे ऊपर प्रहार करने लगा। मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, मुझे मत काटो, मुझे मत काटो, लेकिन उसने एक न सुनी। मैं सिसकता रहा, लेकिन उसने मुझे काट कर गिरा दिया। वो कुल्हाड़ी लेकर आया और उसने मारा, बहुत मारा। वो रोता रहा, वो चिल्लाता रहा, लेकिन वो एक ना सुना और उसने उसे काट कर गिरा दिया। इस प्रकार मेरा अंत हो गया। मैं इस जीव जगत को यही संदेश दे रहा हूँ। तो वो एक जाते जाते एक संदेश देकर गया, वृक्ष धरा के हैं परिधान, इन्हें लगाना कार्य महान। तो वृक्ष जो है वो क्या है धरा के? वृक्ष धरा के हैं परिधान, इन्हें लगाना है महान। तो यानी कि जो वृक्ष है वो क्या है, धरा के परिधान यानी कि कपड़े हैं, और इन्हें लगाना सबसे बड़ा काम है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है हमें वृक्ष से मिलती हैं, बहुत डिपेंड है वृक्ष पे। ठीक है बच्चों, तो जो है सभी प्लांट्स को तोड़ेंगे नहीं और ट्रीज़ वगैरह जो है बिल्कुल भी हार्म नहीं पहुंचाएंगे और उन्हें जो है आगे कोई ना कोई पौधा लगाने की कोशिश करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you so much.